हलो बच्चों स्वागत है आप सभी का आपकी अपने यूटूब चैनल बगील एजूकिशन में जैसा कि आपने कल हुने आपको एक फर्स्ट चैप्टर की वीडियो अप्लोड की थी जो बच्चे अगर वो वीडियो नहीं देख पाये हैं वो जाके डिस्क्रिप्शन में हमे जाके कमेंट करें अधर बच्चे बोल चाहें कि समय में इसका सलूशन मी चाहिए मैं कोशिज करूँ आपको स्वालोशन में उसका प्रोवाइड कर चलिए आईए मैं अगले चैप्टर रिस्टार्ट करने वाला हूं वो चैप्टर नंबर है दो यानि कि अध्याय दो कोशन आते हैं अरो कोशन काफी एजी आते हैं चलिए समधाने का प्रयास करनों की आपको समझ में आये कोशन है कि दोईगात बहुपद एक स्कूर माइनस टू एक समय के सुन्यक तद ज्यांद कीजिए और गोणांकों की बीच संबन सत्यता की ज्यांद की आई की समझते है हैं कि सबसेंद हम इसके सुन्यक पहले तो समझ जाते हैं कि सुन्यक का मतलब क्या होता है सुन्यक को अब सुन्यक मतलब क्या हुता है बच ऊता है कि डो मान निकालेंगे क्या निकालेंगे एकस के दोमान कैसे आएंगे और वो दो मान यहां है इस वहुपत में रखेंगे एके करके लाइए तो अगर अगर सुनि इधार आता है तो फुम अगर राइट साइड में वियाता है तो वह जो X के मान होंगे इस बवगपत को सट्टाइब करें तो जब दोनों का मान सुनने आगा इसलिए इसको हम सुने करते हैं चलिए हम समधाने का प्रयास करते हैं तो सबसे पहले हम कोशन को लेते हैं कि इसक्वार मैनस 2 एकष मैनस गaient और dealers समझेक ग Sask accents समझेकर गुरूंकंड विझिश्या सेमों एकष के दोन करेंगे अब देहां समझेकर यहां कि यहां अन्हारा अन्हें पद है इसको हम बोलते हैं अन्हें पर अर् मकॉलत हैं प्रथम पद खे़िए अष्व गुनन फल को ऐसे दो बराबर भागों में बाटिए जहां से समझेगा अंतिम पद का प्रथम पद से ऐसे गुणा करें कि गुणन फल जो आता है उसको दो पदों में ऐसे बाटिए कि गुणा करने से गुणन फल के बराबर आना चाहिए और जोडने घटाने से बीच बाले जोडने पहते हैं आठसने में फ्लागते हैं है एब चाहर पर दो जो यानी कि आप ध्यास समझेगे बोलद को से ड mm जोना करेंगे चा और यहां पर गुणे दो दो लेते हैं तो चार दूनी आठ और अगर हम चार में दो घटाएंगे तो कितना आजाएगा यहाँ पर दो यानि कि आठ को हमने ऐसे दो बराबर भागों में बाट लिया कि उनका गुननफर कितना आना चाहिए चाहिए जोडने और घटाने से बीच वाले पर कि क्या आना चाहिए बराबर आना चाहिए चलिए मैं इसको सौल करके देखाता हम आपको अट ह टो यहां पर हम क्या करते हं। ऐले कि इसमें मैंकी करते हैं तो द्ध् ng संवजेंगा यहां पर एक्सी स्वायर माइनस भ्रेकेट में लिख लेते हैं 4 x मैंनस 2 x मैंनस आफ यहां पर ऐसा क्यों कर रहा है तो चार का अगर दो में गोड़ा करेंगे तो चार दूरी आठ हैगा और चार में दो को भटाएंगे तो बीच वाले पद की क्या आ रहा है बरावर यानि की दो की बरावर इसको सौट बखर लेते हैं माइनस का अंदर गोना करेंगे तो माइनस और प्लस का गोना होगा तो माइनस माइनस प्लस और जोड़ा बनाने का मतलब होता है इनिए बहुत चीज़े निखाने हैं चरह नहीं कोने जाहां पर दूनों में कोमन क्या दिख रहा है, तो हमें दिख रहा है, दो, कैसे दो दिख रहा है वो हम बताएंगे आपको यहां पर एक शाइग और ध्यान लखेगे, आठ को हम लिख सकते हैं, चार उडे, दो तो जब यहां पर हम दो बाहर ले लेंगे तो क्या आएगा यहां पर चार आएगा अब ध्यान से समझेगा इसका मतलब यह है कि जो चीज यहां आएगा वही चीज यहां आना चाहिए अगर जो चीज यहां नहीं है तो गलत माना जाएगा फिर सही नहीं होगा अब ध्यान द क्या तो ध्यान से समझेगा एक्स यहां से बच रहा है और प्लस है तो प्लस करिया और यहां पर क्या लेका लिए दो अब ध्यान से समझेगा यहां पर सुन्यक्त कमतलब यहां पर हुआ ले रहे हैं जीरो है यहां पर हम जीरो लेंगे तो ध्यान से समझेगगा आई से उदर जाएगा तो क्या आएगा 4 आएगा आई हो कि आपको समझ में आता होगा अब दियान से समझेगा यहां पर हम यहां पर चोई चोई बाबरकु ना है ओवर डो बेरी प्यारे बच्चों यही एक्स के दो बान क्या कहलेंगे डो बान क्या रहें अभ ध्यान से समझेगा अधर यह बच्चों आपको यह वह अच्छे से समझ में आया अब उमार करता हूं इस को सुपर आप 2-3 बार जब तक की समझ में आया है, वीडियो को फॉस करके बार बार देखने का प्रयास करें और हाँ मैं एक्षी आप समगा देने का प्रयास करता हूं कि कुशिन में दिया गें कि दुरी हाट बोपत X2-2X-8 के सुनिक जात कीजिए और गुणाखों के बीच के संबंद अब दियास करें यह परस में आइनी बर तो 2 नमबर करेंगी किते नमर करेंगी दो नमर करेंगी और 2 नमर में सिरफ और सुनिक जात कीजिए संबंद ओप सक्था कि जात करने देर नहीं आया जो मैं रिक दिया हूं किसे समझने आया होगा और अगर आप समझ लेते हैं तो 101ytt पर चूरह मैं कैता हो कि आप टोनों कोश्चिन समय जोबल्स खिंग फोड़ंकस्ट में खरी करने को और आप इसक Special